Hello everyone and welcome back to VIRAL BANDA मैं हूँ अलीज शाविस खान और आज में बात करने वाला हूँ Android P की तो फाइनली Google ने Android P बीटा वर्जिन रिलीज कर दिया है Google Pixels पर Google Pixel और Pixel 2 पर और आज हम इसी की बारे में बात करने वाले हैं कि Android P में हमें कौन-कौन से नए और अच्छे फीचर मिलने वाले हैं और कौन-कौन से Android P में ड्रॉबैक्स मिलने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं Android P की सबसे हाईलाइट फीचर की जोकि है Single Home Navigation Bar इस Navigation Bar में सिर्फ आपको एक Single Home Button मिलेगा on the screen जिसको यूज करके आप बाकी तीन buttons का फायदा उठा सकते हैं जैसे कि अगर आप Slide Up करेंगे तो Recent Panel खुल जाएगा और अगर आप Long Hold करेंगे तो शायद Google Assistant खुल जाएगा तो अब बात करते हैं Android P के दूसरे अच्छे फीचर की जो है On Demand Screen Rotate तो यह problem शायद आपने भी face की होगी कि जब हम Auto Rotate Feature के यूज करते हैं और जब Unwantedly Screen Rotate हो जाती है तो हमें काफी गुस्सा आता है तो बस इसी annoying situation से बचने के लिए Android P में एक नया फीचर है Screen Rotation Prompt तो जब भी आप Screen Rotate करोगे तो यह आपको Navigation Bar पर एक Prompt आ जाएगा कि आपको वाकई Screen Rotate करनी है या फिर यह सिर्फ गलती से हुआ था Android P का एक most interesting feature यह भी है कि अगर आप Recent App यूज कर रहे हैं तो आप Apps को खोले बिना Recent Apps से ही टेक्स्ट कॉपी कर सकते हैं तो अब बात करते हैं App Actions की यानि कि आपको आपको बिना खोले ही सिर्फ अपने App Drawer में जाके आप किसी भी आप पर Long Hold करेंगे और आपको Shortcuts Actions मिल जाएंगे यानि कि अगर आप WhatsApp को Long Hold करेंगे तो आपको किसी को Message Send करने का Option App Drawer में ही मिल जाएगा आपको WhatsApp खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो यह काफी इंटरस्टिंग फीचर है जो कि Day-to-day Life में यूज कर सकते हैं और अब बात करते हैं Adaptive Battery की यह Android P का एक बहुत ही अच्छा फीचर है और बहुत ही useful फीचर है यह AI-based feature यानि की Artificial Intelligence यह आपका Day-to-day usage देखता है और यह देखता है कि आप Day में कौनसी Apps ज्यादा यूज करते हैं और यह सिर्फ उनी Apps को Active रखता है और Background Apps को यह Deactive कर देता है या फिर Inactive कर देता है और यह आपकी Battery Life बहुत ही इंप्रूफ कर देता है और यह बहुत ही अच्छा फीचर है Google ने Android P में Artificial Intelligence पर ज्यादा ध्यान दिया है यानि की आप बात करते हैं Dashboard App की Dashboard एक ऐसी अप है जो आपका Day-to-day यूजिज दिखती है कि आप सबसे जादा क्या यूज करते हैं और आप कितना टाइम कौनसी अप पर जादा विस्ट करते हैं और उसका Overall Analytics आपको एक Dashboard App में दिखा देती है और यह आपका Day-to-day यूजिज दिखाती है और कितनी बैटरी लिया है उसे अपने यह दिखाती है और कितना टाइम लिया है उसे अपने यह दिखाती है तो Dashboard एक काफी अच्छी अप यह थापित हो सकती है आपके लिए हम सब के लिए हाला कि Dashboard का अभी Android P के पीटा वर्जिन में इंप्लिमेंट नहीं किया गया है पर Google ने बोला है कि Dashboard App Android P के साथ आपको मिलेगा तो गाइस अब बात करते हैं Android P के Notification Bar और Status Bar की अब देख सकते हैं कि Android P में Status Bar और Notification Bar में काफी चेंजिस हुए अब QS Style को देख सकते हैं वो ब्लू कलर में हो गया है सायन कलर में है और काफी राउंड हो गया है पहले से जादा राउंड है और हम एक चीज़ नोटिस कर सकते हैं कि जो Settings का Shotcut Icon है वो अब उपर की जगा नीचे आ गया यानि कि अब हम नीचे Settings का Icon देख सकते हैं और Information यह मिली है कि Notification Panel पर जो Notification देखने को मिलेगी वो अब Card Style में होंगी और अगर हम Settings App की बात करें तो इस बार हमे Settings App में काफी सारे Color देखने को मिलेंगे हर Settings का एक अपना Color होगा Android P में Google Assistant को भी काफी Upgrade किया गया है काफी More Results के साथ Google Assistant को Upgrade किया गया है और Implement किया गया है Android P में तो गाइस यही सारे फीचर हमें Android P में देखने को मिलेंगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करजिए लाइक कीजिए शेर कीजिए और कमेंट कीजिए थैंक यू